आप लोगों के सामने Realme Narzo 70 Pro 5G का यहां पर सबसे पहले करें मैं डिजाइन के बारे मैं आपको बात करूँ जैसे कि दिया जा रहा है कि इसमें आपको जो Amazon और सबसे पहले सबसे अहम रखी जाती है जैसे कि ग्लास बैक पैलन वाला सेग्मेट का पहला फोन बताया गया है डिवाइस में डूल टोम डिजाइन देखने को मिलता है जिसके उपर की तरफ फोल्ड शेड और नीची की तरफ हलका सा शेड है फोन को उपरी हिस्से में चमकदा और फिनिस हो सकती है जबकि बाकी बैक पर मैट का हो सकता है बैक पैनल पर यूजर्स को बड़ा गोलाकार कैमरा में रूल दिया जा रहा है जिसमें टिपल डियर कैमरे का सेटप एलेड फ्लैस के साथ मिल रहा है पीछे की तरफ नेचे की और स्मार्टफोन के रियल में और नार्जो ब्रैंडिंग दी गई है फोन के फ्रंट पर पंच होल डिस्पले है जो कि उमीद की जा रही है कि इस डिवाइस में ओ लेडी पैनल हो सकते हैं इस प्रिकेशन की बात करूं जैसे की डिस्पले है वन टॉन्टी हर्डेस का रिफ्रेस रेट मिल रहा है नए फोन मे 67 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है पांच रेमिस की बैटरी के साथ मिलने की संकेत है इस्टोरेज के मामले में 12GB रेम और 25GB का सपोर्ट है जो की ऑपरेटिंग सिस्टम यहां पर कहीं ने कहीं लेटेस एंडरोइड 14 पर बेस्ट रखा जा रहा है दोस्तों जो टी साथ ही में कंप्री ने कस्टमर्स को एक हजार रुपे तक का एक्सेंस बोनस का भी वादा किया है रियल मिनार्चो 70 प्रो पर एर जेस्टर्स वाले फीचर्स से हो सकते हैं जिसमें यूजर्स दूर से ही हाथों के इशारा करके यूज कर सकते हैं जो कि नेविगेट कर पहली बार दिया जा रहा है यह सोनी का एमेकस 890 सेंसर तो यह वीजिए तो यह सारी चीजह थीदि दोस्तों डिजाइन सारी चीजह बता दिया गया है यह लॉंच जल्द ही होगा जो कि डूल टो डॉल टॉन डिजाइन के साथ टीज हुआ है जो कि ऑज साथ सबसे पहले आ कि अपर अजय और झाल दो कि अपर, कि अजय पिए, कि अपर श्टिर